Hello friends, welcome to my channel. आज हम readymade style designer front slit kurti बनाएंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और ये हमने गोटा लेस भी ली है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड में रखा है। इस फोर फोल्ड की विड्थ है ट्वेल्व इंच और टॉप पार्ट की लेंथ है फिफ्टीन इंच। अब यहाँ पर शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। अब यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। अब यहाँ पर हम वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हाफ लेना है और बैक का आर्मोल ड्रॉ करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच। तो बैक के लिए हम राउंड शेप ड्रॉ करेंगे और फ्रंट के लिए हमें वी शेप ड्रॉ करना है। अभी कटिंग करेंगे, सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी हम इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी फ्रंट पार्ट को सेंटर से भी कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये फ्रंट का पार्ट आएगा। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने 9.5 इंच की ली है और स्लीव्स की लेंथ हमने 15 इंच ली है। अब यहाँ पे थ्री इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से स्लीव्स का शेप ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे सेवन इंच, इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हमें स्लीव्स को ओपन करके रखना है।
यहाँ पर हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्महोल ड्रॉ करना है और इसको कट कर लेना है। इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी बॉटम पार्ट के लिए हमने ये दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं फ्रंट और बैक के लिए। इसकी जो विड्थ है वो 38 इंच की है। यहाँ पर हम दोनों साइड से हल्का सा स्लिट रखेंगे और फ्रंट में भी स्लिट रखेंगे और इसकी लेंथ है 35 इंच। अभी इसमें से बैक पार्ट को हम साइड में रख लेंगे। अब ये हमारा फ्रंट का पार्ट है, बॉटम पार्ट, इसको हम बीच से फोल्ड करेंगे और सेंटर से इसको कट कर लेंगे। तो हमने फ्रंट पार्ट को सेंटर से कट कर लिया है। तो इस तरह से ये फ्रंट का बॉटम पार्ट है। अभी हम stitching करेंगे। तो ये हमने फ्रंट का टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट लिया है। सबसे पहले बॉटम पार्ट में हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे दोनों साइड में। उसके बाद यहाँ पे थ्री इंच छोड़ के हम यहाँ पर प्लेट्स डालेंगे अंदर की तरफ फेस करते हुए और इसको इसके बराबर कर लेंगे। इसी तरह से दूसरे साइड में भी हम सेम प्लेट्स डालेंगे। तो हमने यहाँ पर प्लेट्स डाल दी है। अभी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे तो इसको इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। अभी हम नेक बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने सीधी पट्टी ली है। इस पट्टी को हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और पूरा नीचे तक हमें इस पट्टी को सिलाई लगा देनी है। सेम इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हमने ये पट्टी ली है। इसे भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और पूरा नीचे तक इसे स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों साइड में पट्टी को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पे जो कॉर्नर है यहाँ पर हम कट लगा लेंगे और उसके बाद इस पट्टी को हम अंदर की तरफ डबल फोल्ड कर देंगे।
तो हमने दोनों साइड की पट्टी को डबल फोल्ड कर दिया है। अभी ये हमने गोटा लेस ली है। तो यहाँ पे जो हमने सिलाई लगाई है, उसी सिलाई के ऊपर हम इसको स्टिच करेंगे। पाव इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसको स्टिच करना है दोनों साइड में, पूरा नीचे तक। तो हमने इसको नीचे तक स्टिच कर लिया है। अभी हम इन दोनों पार्ट्स को अटैच करेंगे। तो शोल्डर से थर्टी इंच में मार्क करेंगे। तो ये हमने एक पट्टी ली है, सीधी पट्टी है ये। इसको ऊपर से फोल्ड करना है और दोनों पार्ट्स को इसके ऊपर रख लेना है। नीचे से भी जहाँ तक मार्क किया है वहाँ तक ही स्टिच करना है। एक्स्ट्रा पट्टी को हम नीचे से फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से दोनों पार्ट्स को हम पट्टी के ऊपर स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है और ये फ्रंट से स्लिट रहेगा। अभी हमने बैक पार्ट लिया है। सबसे पहले बैक पार्ट के सेंटर में निशान लगाएंगे। उसके बाद निशान से थ्री इंच दोनों तरफ हम निशान लगाएंगे। और यहाँ पर भी हमें इस तरह से प्लेट्स डालनी है दोनों साइड में। तो इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स में प्लेट्स डाल दी है। अभी इसको इसके ऊपर उल्टा रख के स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। अभी हम बैक नेक बनाएंगे। इसके लिए हमने तिरछी पट्टी ली है, इसे इसके ऊपर रख के स्टिच करना है और अंदर की तरफ इसको डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने बैक नेक बना लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी हमने स्लीव्स लिया है। सबसे पहले स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर ये लेस को अटैच कर लेंगे। अभी हम शोल्डर पे स्लीव्स को अटैच करेंगे तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से हम दूसरे स्लीव्स को भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। अभी हम इसको उल्टा करेंगे।
तो उल्टा करने के बाद शोल्डर से थर्टी इंच पे हम निशान लगा लेंगे। तो स्लीव से लेके थर्टी इंच तक हम फिटिंग करेंगे। उसके बाद दोनों साइड से डबल फोल्ड करके साइड स्लिट बनाएँगे और बॉटम को भी डबल फोल्ड करेंगे।